हेलो एवरीवन, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। हमारे सारे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के लोगो पर टच कीजिए, वहां आपको वीडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, उसको सिलेक्ट कीजिए, आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। और अगर आपको क्लास के अकॉर्डिंग वीडियोस चाहिए तो आप प्लेलिस्ट को सिलेक्ट कीजिए, आपको क्लास के अकॉर्डिंग वीडियोस मिल जाएंगे। हमारे वीडियोस देखने के बाद लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बताइए कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगे। Thank you so much.
Hello students, welcome back to our class. आप आज के दिन हम स्टैंडर्ड सेवन में चैप्टर नंबर वन पादपों में पोषण लास्ट टॉपिक जो है हमारा पादपों में पोषण की अन्य विधियां वो पढ़ेंगे। उसमें हमारा फर्स्ट टॉपिक है परजीवी पोषण। अब परजीवी पोषण किसे कहते हैं? कुछ वनस्पतियां ऐसी भी होती हैं जिनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, वे परपोषी पोषण का प्रयोग करते हैं। उदाहरण क्या है? अमरबेल। अमरबेल में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। जिन वनस्पतियों में क्लोरोफिल पाया जाता है उन वनस्पतियों को हम कौन सी वनस्पतियां कहते हैं? स्वपोषी वनस्पतियां। एवं अमरबेल में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता है, इसीलिए हम उसे कौन सी वनस्पति कहते हैं? परपोषी वनस्पति। ये वनस्पतियां जिन वनस्पतियों पर आरोहित होती हैं उनसे ही पोषण प्राप्त करती हैं। जिन वनस्पतियों पर वो आरोहित होती हैं उन्हें पोषिता वनस्पति कहते हैं। अर्थात ये जो वनस्पतियां होती हैं जो दूसरी वनस्पतियों पर आरोहित होती हैं उन वनस्पतियों को हम कौन सी वनस्पतियां कहते हैं? पोषिता वनस्पति। पोषिता वनस्पतियों के मूल्यवान पोषण से ऐसी वनस्पतियां उन्हें वंचित करती हैं, इसीलिए ऐसी वनस्पतियों को परजीवी वनस्पति कहते हैं। अब जो ये हम देखते हैं कि अमरबेल टाइप की जो वनस्पतियां होती हैं वे पोषिता वनस्पति अर्थात जिन वनस्पतियों पर वो आरोहित होती हैं उन वनस्पतियों को उनके मूल्यवान पोषण से वंचित करती हैं, इसीलिए हम उन्हें कौन सी वनस्पतियां कहते हैं? परजीवी वनस्पतियां कहते हैं। अब हम अमरबेल का एग्जाम्पल देखते हैं। अमरबेल की मुख्य प्रजातियां कस्कुटा रिफ्लेक्सा और सेकंड है कस्कुटा चाइनेंसिस। अब ये जो अमरबेल हैं ये पीले कलर की हमें लताएं दिख रही हैं, ये इस तरह की लताएं जो हैं ये अमरबेल हैं। ये दूसरी वनस्पतियों पे आरोहित होकर के उनके पोषण से ही अपना पोषण करती हैं। अपना भोजन ये स्वयं नहीं बनाती, ये अपने पोषण के लिए अन्य वनस्पतियों पर आधारित रहती हैं। और उन जो जिन वनस्पतियों पर ये आरोहित होती हैं, उन पोषिता वनस्पतियों के मूल्यवान पोषण से ही अपना पोषण करती हैं। इस तरह हम देख रहे हैं कि इसके अंदर ये वनस्पतियां इन डालियों पर बैलों की तरह, लताओं की तरह इन पे लगी हुई हैं। अब ये वनस्पतियां उन्हीं से अपना पोषण प्राप्त करती हैं। अब हमारा सेकंड टॉपिक है कीट भक्षी पोषण। कीट भक्षी पोषण अर्थात कीट भक्षी पोषण पोषण की वह विधि है जिसमें पौधे अपना पोषण कीटकों को खाकर करते हैं। इनके पत्तों में मटके की तरह या सुराही की तरह का ढांचा बना होता है। पत्तियों के सबसे ऊपर शिखर का भाग ढक्कन की तरह उस सुराही को खोलने एवं बंद करने का कार्य करता है। अब हम देखेंगे कि ये जो ढक्कन की तरह जो पार्ट होता है, वो ढक्कन की तरह पार्ट सुराही का, वो सुराही को खोलने एवं बंद करने का कार्य करता है। मटके के अंदर नीचे की ओर कुछ बाल लटकते दिखाई देते हैं। जब भी कोई कीट इन वनस्पतियों के पास आता है, तब ये उन्हें इन्हीं बालों जैसी रचना में फंसा लेते हैं। इस मटके जैसी रचना में पाचन अर्क, पाचन अर्क को हम दूसरे पाचन रस के नाम से जानते हैं। पाचन अर्क जैसी रचना होती है जिनमें कीटकों का पाचन होता है। पाचन रस के अंदर ही कीटकों का पाचन होता है, इसीलिए इन्हें हम कौन सी वनस्पतियां कहते हैं? कीट भक्षी वनस्पतियां कहते हैं। अब हम उसका एग्जाम्पल देखेंगे। आप सभी ने अपने घरों में पिक्चर प्लांट देखा है। पिक्चर प्लांट के अंदर हम देख रहे हैं ये ऊपर का भाग ढक्कन की तरह है, ये इस सुराही को बंद करने का कार्य करता है। और ये जैसे ही हम देख रहे हैं कि ये जो कीटक है ये अभी उसके ऊपर है। अब कुछ ये जो नीचे मटके जैसी रचना हमें दिखाई दे रही है, ये पूरा पिक्चर प्लांट है। अब ये देखिए अंदर की तरफ ये पाचन रस है। अब ये जो कीटक है ये पाचन रस के अंदर इसका पाचन होगा। अब ये पाचन रस जो है इनका कीटकों का पाचन करने में सहायता करेंगे। इस तरह ये कीटभक्षी जो वनस्पतियां होती हैं वे अपना पोषण इस प्रकार करती हैं।
थर्ड हमारा टॉपिक है मृतजीवी पोषण। मृतजीवी पोषण अर्थात क्या? तो मृतजीवी पोषण यह पोषण की वह विधि है जिसमें पौधे अपना पोषण सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ग्रहण करते हैं। कवक में पोषण का संचार इस रीति से होता है, वे रोटी द्वारा पोषण ग्रहण करते हैं। जिन जीवों में मृतपोषी पोषण होता है वे मृतपोषी जीव कहलाते हैं। हम सभी ने देखा है कि मोस्टली ब्रेड्स पे कुछ टाइम के बाद कुछ ग्रीन ग्रीन जैसा हमें दिखाई देने लगता है। वो ग्रीन ग्रीन जो दिखाई देता है, हरे हरे कलर का जो दिखाई देता है, वह क्या होता है? वह कवक होता है। कवक जो है वो अपना जो खुराक है वो सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से ग्रहण करते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि कवक किस प्रकार ब्रेड पे आती है। तो ये हम देख रहे हैं कि ब्रेड के ऊपर कुछ हमें ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहा है। वो जैसे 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 ब्रेड रखे हुए टाइम पीरियड ज़्यादा होता जा रहा है तो उस पर कुछ फंगस की तरह कुछ ग्रीन ग्रीन ब्लैक ब्लैक हमें दिखाई दे रहा है। वो क्या है? वो कवक है। ये सड़े गले कार्बनिक पदार्थों से अपना पोषण ग्रहण करते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि लंबे समय तक गर्म या नमी युक्त वातावरण में रखी गई चीज़ों जैसे कि कपड़े, चमड़े, मटके इत्यादि पर कवक लग जाती है। हम देखते हैं कि ठंडी के टाइम पे मानसून रीजन्स में, मानसून के टाइम पे, बरसात के टाइम पे हम देखते हैं कि हमारे जो क्लोथ्स होते हैं उस पर कुछ हमें वाइट वाइट दिखाई देता है। तो जो वो वाइट वाइट दिखाई देता है वो वाइट वाइट और कुछ नहीं क्या होती है, फंगस होती है, कवक वाइट वाइट फंगस रहती है। अब हमारा फोर्थ एंड लास्ट टॉपिक है सहजीवी पोषण। सहजीवी पोषण यह पोषण की वह विधि है जिसमें दो अलग-अलग किस्म के जीव एक दूसरे को लाभ आवंटित करते हैं या एक दूसरे को पोषण देते हैं। पेड़ों की जड़ों में कुछ कवक निवास करते हैं। उन पेड़ों द्वारा पोषण कवक को दिया जाता है एवं कवक द्वारा उन पेड़ों को पानी एवं कुछ पोषण दिया जाता है। हम सभी जानते हैं कि पेड़ जो हैं वह स्वपोषी पोषण करते हैं एवं वह स्वपोषी पोषण करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड एवं पानी, क्लोरोफिल और सूर्य ऊर्जा की उपस्थिति में जब वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो उनसे उन्हें क्या प्राप्त होता है? कार्बोहाइड्रेट एवं ग्लूकोज। ग्लूकोज जो है, ग्लूकोज उन पेड़ों द्वारा ये कवक को पोषण की तरह दिया जाता है और कवक उन्हें रिटर्न में क्या देते हैं? कवक उन्हें रिटर्न में पानी, उनका जो पानी का लेवल होता है उसको वो क्या करते हैं? इंक्रीज करते हैं और उन्हें रिटर्न में क्या देते हैं? फास्फोरस नामक पोषक तत्व देते हैं। इस तरह वह सहजीवी पोषण होते हैं, पोषण की प्रक्रिया करते हैं एवं पेड़ों द्वारा कवक को और कवक द्वारा पेड़ों को एक दूसरे को वो लाभ बांटते हैं, एक दूसरे को पोषण देते हैं। इस तरह हमारा यह चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है और अब हम इसकी कुछ एक्सरसाइज है उसे सॉल्व करेंगे। Thank you.